सब्सक्राइब करें इंडिया ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले पाने के लिए बिग बोस सीजन बारा के सोंबार के एपिसोड में शीसंत एक बार फिर से रोते हुए और घर से बाहर निकलने के जिद पकड़ते हुए नजर आए उन्होंने अपना माइक निकाल दिया और बिग बोस से निवेदिन किया कि प्लीज वो उन्हें उनके घर वापस जाने थे शीसंत ने घर में टीशू पेपर से एक गेन बनाए थी शीसंत और दीपक इस गेन से क्रिकिट खेल रहे थे तब ही विग बोस ने रोमिल को कनफेशन रूम में बुलाया और चेतावनी दी कि घर में कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे घर की चीजों को नुकसान हो विग बोस ने रोमिल से तुरंत वो डंडा जिसे बैट बना कर शीसंत और दीपक खेल रहे थे और शीसंत की बनाई हुई गेन को स्टोर रूम में रखनी को कहा इस पर शीसंत भड़क गए और उन्हों ने कहां बिसी सी आई ने भी मेरी गेम बद करा दी और अब बिक बोस भी मेरी गेन शीन रही है शीसंत ने रोमिल से वो गेम वापस मांगी और उसको फार दिया शीसंत बोश रूम में जाकर रोए और इस पर घर के तमाम सदशों ने उन्हें समझानी की कोशिश की शीसंत की इन हरकतों को देखकर घर की कुछ सदश उनका मजाग बनाती कोई भी नजर आए रोमिल ने कहा मुझे समझ नहीं आ रहा कि सिर्फ एक गेम के लिए शीसंत इतना हंगामा क्यों कर रहे हैं बिग बोस बारा से जुड़ी ऐसी ही कॉंटो वर्सीज, घडाई जगडे, हसी मजाग, मौश मौस्ती और बिग बोस हाउस से जुड़ी और बी कई खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ क्योंकि आपको पिग बोस बारा से जुड़ी हर लेडिस्ट अपडेट सबसे पहले यहीं मिलेगी अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपनी व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं इंडिया ट्रंडिंग न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेडिस्टोरी इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए